Friends welcome back to my happy place my terrace garden. मैं शिल्पा, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ गार्डनिंग में व्यस्त और मस्ती होंगे। फ्रेंड्स देखिए ये चित्रक के फ्लावर्स जो हैं ये कितने प्यारे ब्लूम कर रहे हैं अभी इस टाइम पर, और इनका कलर इतना ही प्यारा दिखता है, बहुत ही सुंदर शेड है इस फ्लावर का और बहुत भर भर के अभी इस टाइम पे ये फ्लावरिंग दे रहे हैं। काफ़ी टाइम से ये मेरे गार्डन में फ्लावरिंग दे ही रहे हैं। तो फ्रेंड्स आज मैंने सुबह से, सुबह मैं मॉर्निंग में अर्ली मॉर्निंग छत पर आ जाती हूँ, तो मैंने आज बहुत सारे काम निपटाए हैं। तो आइए आप लोगों के साथ मैं आज मैंने जो जो काम किए हैं वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। फ्रेंड्स जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, मैं आज अपने सारे ही क्रिसेंथेमम के जो प्लांट्स हैं उनको मैं फर्टिलाइज़ करने वाली हूँ। तो मैंने सबसे पहले इसमें ले लिया है, मैं ये मिला चुकी थी, आपको मैं दिखा देती हूँ। सबसे पहले मैंने इसमें ली है इस तरीके से वर्मी कंपोस्ट। ये वर्मी कंपोस्ट मैंने ज़्यादा ली है, ये देख सकते हैं बहुत ही अच्छी क्वालिटी की, एकदम मिट्टी जैसी ही है और बहुत अच्छी स्मेल भी आ रही है इसमें। तो ये मैंने वर्मी कंपोस्ट लिया है। उसके बाद मैंने इसमें मिलाया है ये अपने घर की बनी हुई लीफ कंपोस्ट। इसमें सिर्फ और सिर्फ लीव्स ही हैं और कुछ भी नहीं है इसमें। लीव बहुत ही साल भर हो गया मेरे को ये डिकम्पोज करते करते, तो साल भर में मेरी ये जो लीफ कंपोस्ट है वो इस तरीके से तैयार हुई है। तो ये मैंने इसमें लीफ कंपोस्ट मिलाया। अगर आपके पास लीफ कंपोस्ट नहीं है तो आप स्किप करिएगा, लेकिन वर्मी कंपोस्ट या गोबर खाद आपको इसमें मिलाना ही मिलाना है। इसके बाद मैंने इसमें मिलाया है नीम खली। नीम खली हमारे सारे ही प्लांट्स के में पेस्ट के लिए हमें बहुत ही अच्छा एक फर्टिलाइज़र भी है और पेस्टिसाइड भी है। तो मैंने इसमें नीम खली में मिला चुकी हूँ। ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया था, मुझे बाद में ध्यान आया वीडियो बनाने का, तो इसलिए मैं अब आपको दिखा रही हूँ। तो मैं इसमें पहले ही एक एक मुट्ठी भर इसमें मैं नीम खली मिला चुकी हूँ। इसके बाद मैंने जो इसमें ये मिलाया है वो है बोन मील। बोन मील हमारे प्लांट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, वो उसकी रूट्स को बहुत अच्छे से डेवलप कर देगा और अभी फूड बनाने की उसको जो ज़रूरत है, अपने ग्रोथ को ग्रोथ बढ़ाने की जो ज़रूरत है, उसके लिए हमें बोन मील जो बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है। तो मैंने बोन मील मिला दिया और फिर मैंने इसमें थोड़ा सा सीवीड एक्सट्रैक्ट भी डाल दिया है। मेरा ये थोड़ा सा पानी लग गया था तो सीवीड जो है वो इस तरीके से हो गया है, तो मैं थोड़ा सा इसमें ये भी मिला देने वाली हूँ। अब मैं इन सबको मिक्स करके, और अगर आपके पास एप्सम सॉल्ट है तो आप इसमें एक चमचा एप्सम सॉल्ट भी आप इसमें मिला सकते हैं। अब मैं इन सबको मिक्स करके एक एक मुट्ठी जो है वो अपने सारे ही प्लांट्स में देने वाली हूँ, तो मैं आपको दिखाती हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने बनाना पील का जो लिक्विड फर्टिलाइज़र है वो तो मैं प्लांट्स में रेगुलर देती ही देती हूँ, और इस तरीके से मैंने बनाना पील्स को सुखा के इसका पाउडर भी बना के रख लिया है। तो जो भी फ्लावरिंग प्लांट्स रहते हैं, स्पेशली जो हिबिस्कस हैं, और जब अब हमारी शेवंती फ्लावरिंग पे आ जाएगी या जो भी हमारे फ्लावरिंग प्लांट्स हैं उनमें इस तरीके से आप एक एक चम्मच सॉइल में मिला देंगे तो ये भी बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग को हमारे प्लांट्स के बूस्ट अप करता है। तो इस तरीके से मैंने ये पूरा बना लिया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे मैं इनको प्लांट्स में अप्लाई करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसे आप देख सकते हैं, अभी मेरे प्लांट्स की जो ग्रोथ है वो अच्छी ही चल रही है। इस तरीके से मेरे प्लांट्स की अभी सभी ग्रोथ चल रही है। तो अभी हमारा प्लांट जो है, इसको हमें फ्लावरिंग के लिए तैयार नहीं करना है। अभी हमें इसको जितना ज़्यादा बुशी हो सकता है, बुशी बनाना है। तो बुशी बनाने के लिए हमको फास्फोरस और नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र ही देना है। अभी आप पोटेशियम इसमें, पोटेशियम वाल रिच फर्टिलाइज़र आप अभी इसमें बिल्कुल भी नहीं देना है हमें। तो मैंने ये जो तैयार किया है अपना मिक्सचर, तो ये मैं सारे ही जो प्लांट्स हैं इनमें इस तरीके से मैंने पहले ही ये गुड़ाई करके रख ली थी कल ही, और मैंने इनको पानी नहीं दिया था कल शाम में। तो मैं इनमें आप देख सकते हैं इस तरीके से सिर्फ एक एक मुट्ठी चारों तरफ इसमें मैं प्लांट के चारों तरफ इसमें मिला देने वाली हूँ। ये देखिए, इस तरीके से आप चारों तरफ एक एक मुट्ठी बस आप ये मिला दीजिए और ऊपर से अच्छे से मैं अभी इन्हें वाटरिंग कर दूंगी। तो इस इस टाइम पे हमारे प्लांट्स को हमें सिर्फ यही फर्टिलाइज़र देना है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, ये मैंने जो हमारे पे मठा निकलता है और जो सब्जियां वगैरह हम धोते हैं उसका भी पानी मैंने इसी में ही, पालक वगैरह हम बॉईल करते हैं तो वो इसी में मिला दिया था, प्लस कुछ मठा था तो वो मैंने ऐसे ही लाके एक पतीली में छत के ऊपर रख दिया था और ये तीन चार दिन तक बहुत ही अच्छी तरीके से फर्मेंट हो गया है। अब मैं इसको, ये बीस लीटर की बॉटल बकेट है, इसके अंदर मैं ये डेढ़ ग्लास इसमें ऐसे मिला दूंगी और बस अब इस पानी को मैं सारे ही प्लांट्स में आज अप्लाई करने वाली हूँ। तो इस तरीके से हम घर के भी कुछ कुछ चीज़ें यूज़ करके हम प्लांट्स के ऊपर यूज़ करने से हमारे प्लांट्स का जो ग्रोथ है वो बहुत ही अच्छी देखने को मिलती है। ज़रूरी नहीं है कि हमेशा हम लोग बाहर से ही कुछ फर्टिलाइज़र्स ख़रीद के लाएं, जो घर के हमारे फर्टिलाइज़र्स रहते हैं वो भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं। तो ये रेगुलर बेसिस पे मैं कभी कुछ कभी कुछ ऐसे अपने प्लांट्स पे अप्लाई करती ही रहती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मेरे जितने भी ये पर्सलेन और पोर्चुलाका के जितने भी मेरे प्ला, प्लांट्स थे उन सबको मैंने अलग अलग पॉट में और कलर वाइज लगा के रख दिया है, जिससे कि ये मेरे नेक्स्ट ईयर के लिए मुझे काम आते रहेंगे। ये देखिए, मैंने ये छोटे छोटे पॉट्स में लगा दिया है इनको और इसी तरीके से ये इसमें लगे रहेंगे। तो कलर का हमें आइडेंटिफिकेशन, अगर हमें नेक्स्ट ईयर अलग अलग कलर में लगाने हैं तो हम कलर अलग से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। वैसे तो आप चाहे तो इन सबको एक साथ भी लगा सकते हैं और इतना बड़ा बड़ा प्लांट ना रख के दो दो तीन तीन कटिंग्स भी लेके रख सकते हैं, पर मेरे पास पॉट्स थे एक्स्ट्रा तो मैंने इनको अलग अलग करके रख लिया है सबको, जिससे कि अगले साल मुझे जब अगले सीज़न में इन्हें लगाना रहेगा फैब में, तो मैं इनके अलग अलग पॉट्स को अलग अलग कलर वाइज में लगा पाऊंगी। तो ये तो मैंने ये काम किया। इसके बाद फ्रेंड्स मेरे बहुत सारे जो प्लांट्स थे वो ग्रो बैग्स में लगे हुए थे, जो इनको मुझे ट्रांसप्लांट करना था। तो आज मैंने सारे ही प्लांट्स अपने जो हैं वो ट्रांसप्लांट कर लिए हैं। अभी भी काफ़ी कुछ प्लांट्स मेरे बच्चे हैं, तो वो पॉट्स की कमी के कारण मैं अभी नहीं कर रही हूँ, धीरे धीरे करूँगी फ्रेंड्स। तो इस तरीके से मैंने सारे ही प्लांट्स को पॉट दे दिए हैं। इनमें बहुत ही प्यारे ऑरेंज कलर के फ्लावर आते हैं, बहुत सुंदर प्लांट रहता है, ये भी पेरिनियल प्लांट है, साल भर चलने वाला है ये, बहुत अच्छे फ्लावर आते हैं इसमें। और ये देखिए यहाँ पे मैंने इम्पेशंस की कटिंग्स भी लगा ली है, बहुत सुंदर इस कलर का और पर्पल कलर के इम्पेशंस है इसमें। ये मेरे ऐसे ही डहलिया के पॉट में मैंने लगा दिए थे, तो देखिए कितने अच्छे से ग्रो हो गए। इन्हीं की मैंने सब तरफ कटिंग्स लेके लगाई हैं और ये मैंने डहलिया की भी कटिंग्स लगा ली हैं। ये लगा के मुझे पाँच छः दिन हो गए हैं, देखते हैं अब इसका अपडेट मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो इस तरीके से मैंने और भी उस तरफ भी रखे हुए हैं कुछ प्लांट्स, तो आज रिपोर्ट किए हैं।
तो फ्रेंड्स बस आज का मेरा वीडियो इतना ही था। आज के मैंने अपने जितने भी गार्डन वर्क था वो आप लोगों के साथ शेयर किया। अगर आज आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्द ही किसी और नए वीडियो में आपके साथ मुलाकात होगी फ्रेंड्स, तब तक के लिए bye, take care, happy gardening, happy winters.